हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, मैं भी अच्छी हूँ। एक नई वीडियो के साथ आपके सामने आई हूँ। आज मैंने एक मिनिएचर गार्डन बनाने की कोशिश की है, जिसकी थीम मैंने नेशनल फ्लैग रखा हुआ है। देखिए, मैं Walputti का यूज़ कर रही हूँ और जो हमारे झंडे के तीनों कलर हैं उसको मैं Walputti की सहायता से बनाऊंगी। फ्रेंड्स, वैसे तो हम आ, हमेशा हम अपने देश के वीर जवानों को याद करते हैं और हमारे नेशनल जो फ्लैग है हम उसे हमेशा ही याद करते हैं, उसको हम भूल नहीं सकते हैं। मैं एक सैनिक परिवार से बिलोंग करती हूँ। हमारी सांसों की शुरुआत ही आ, सेना की गूंज से होती है और हम कभी भूल नहीं सकते हैं, उसको भूलने का तो हम सोच भी नहीं सकते हैं। इस तरह से मैंने एक ट्राई कलर बनाने की कोशिश की है, जिसमें ऑरेंज कलर में Walputti में मैंने ऑरेंज कलर, वाइट कलर और ग्रीन कलर बना मिला दिया है और बीच का जो चक्र है वो भी मैंने ब्लैक कलर से बनाने की कोशिश की है। इस तरह से मेरी ये तीनों जो बॉल्स हैं वो बन के तैयार हो गई हैं। आप इसकी जगह पे कुछ भी बना सकते हैं। मैंने बॉल बनाई है, आप कुछ भी बना सकते हैं, कोई फ्लावर बना सकते हैं और कुछ भी आप बना सकते हैं। ये जो माचिस की तीली है उससे मैं बीच का चक्र बनाऊंगी। तो फ्रेंड्स, मिनिएचर का मतलब ये होता है कि आपके दिमाग में जो भी चल रहा है आप उसको बना सकते हैं, या मिनिएचर का मतलब ही ये होता है कि आपके दिमाग की जो उपज है उसको आप सामने से ला सकते हैं। और ये हमारी जो मिट्टी है, धरती माँ जिसको हम बोलते हैं, ये हमारी धरती ही है जो कि हमें हमेशा जीने के लिए प्रेरित करती है, आगे बढ़ने की प्रेरणा देती है। इस मिट्टी को हम नमन करते हैं और इस मिट्टी में देखिए हज़ारों फसलें उगती हैं, जिससे कि हमारा देश हरा भरा रहता है, हम उससे पलते हैं। और इस तरह से मैंने इसमें देखिए कुछ पेड़ लगाने की कोशिश की है। और ये मैं जो हमारे झंडे को खड़ा रखने के लिए जो उसका सपोर्ट होता है, वो किनारे का जो सपोर्ट हम देते हैं, वो बनाने की कोशिश करी हूँ। अगर वो हमारा मजबूत रहेगा तो हमारा जो झंडा है हमेशा मजबूत रहेगा। झंडा मजबूत रहेगा तो हमारा देश मजबूत रहेगा। इस तिरंगे के माध्यम से मैं अपने तीनों सेना के तीनों अंगों को और राष्ट्रीय सुरक्षा एजेंसियों को और सभी राष्ट्रीय और अर्ध सरकारी सुरक्षा एजेंसियों के सैनिकों को नमन करना चाहती हूँ, जिसके कारण से ही हमारा देश सुरक्षित रहता है। इस तरह से मैं कोशिश कर रही हूँ इस फ्लैग को बनाने की। Walputti की सहायता से मैंने तीनों आ, कलर बना लिए हैं और बीच का चक्र भी बना लिया है। फ्रेंड्स, अगर इस वीडियो में कोई त्रुटि होती है तो उसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहती हूँ। वैसे मैंने कोशिश की है कि इससे किसी को ठेस न पहुँचे, फिर भी अगर कोई गलती होती है तो आप माफ़ करिएगा। मैंने एक सिर्फ मिनिएचर गार्डन बनाने की कोशिश की थी। आपको कैसा लगा, पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करके जाइएगा और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। और मेरी कोशिश कैसी रही आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इस तरह से मैंने तीनों कलर को मैंने बना लिया है और बीच का चक्र भी मैंने बना दिया है। उसके बाद मैं इसमें देखूंगी कि मैं क्या कर सकती हूँ। देखिए मैं किस तरह से इसको डेकोरेट करती हूँ थोड़ा बहुत। और हमारे जो सैनिक हैं उन, उन्हीं को आज मैं ये समर्पित कर रही हूँ, जो हमारी सेनाओं के सभी सुरक्षा एजेंसियाँ हैं, उनको मैं समर्पित कर रही हूँ। अगर इस इसके माध्यम से अगर कोई भी मुझे मुझसे गलती होती है तो उसके लिए मैं सभी से क्षमा चाहती हूँ। इस तरह से मैंने इसको तैयार कर दिया है। देखिए, इस तरह पूरा नेशनल फ्लैग तैयार कर रही हूँ। उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा डेकोरेशन करूँगी। किनारे की जो वॉल है वो भी मैं तीनों कलर से ही इस बनाऊँगी। जो कुछ मेरे पास वो बॉल बची हुई है तीनों कलर की, तो उसी से मैं इसको किनारे से डेकोरेट कर दूँगी। देखिए इस तरह से। तो उसके बाद मैं इसमें बीच में कुछ ऐड करूँगी जो कि मैं, मैंने ऑर्डर किया था मीशो से। और इस तरह से देखिए कितना सुंदर लग रहा है ये। हमारा जो तिरंगा है उसका कलर ही बहुत प्यारा है। तो इसके माध्यम से मैं दिखाना चाहती हूँ कि अगर हमारा देश सुरक्षित रहेगा, हमारी सीमाएँ सुरक्षित रहेंगी, अगर हरा भरा रहेगा तो हमारे जो जंगल के पशु पक्षी हैं उन्हें भी सहारा मिलेगा। देखिए एक डेकोरेटिंग पीस है जो मैंने मीशो से ऑर्डर किया था और तो उसी को मैं मिनिएचर गार्डन में यूज़ कर रही हूँ, जिसमें कि मंकी बना हुआ है एक और पेड़ का जो बना, पेड़ का जो शेप दिया हुआ है इसमें इस तरह से देखिए। तो मैंने इसको डेकोरेट कर दिया है और जो बीच में आप देख रहे हैं डक है वो मैंने हाथ से बनाई है, खुद से बनाई हुई है और एक टब में जो पानी बना हुआ है उसमें नदी का उसमें रूप दिया है कि अगर हमारी नदियाँ सुरक्षित रहती हैं तो हम भी सुरक्षित रहते हैं और हमारे देश हरा भरा रहेगा। इस तरह से मैंने थोड़ा सा मिनिएचर गार्डन को ऐसा लुक दे दिया है। देखिए साइड से मैंने प्लांट लगा दिए, हरियाली सभी को अच्छी लगती है। जितना हम पेड़ लगाएंगे पोल्यूशन कम होगा और हमारी धरती हरी भरी रहेगी। तो इस तरह से मैंने इस छोटे से मिनिएचर गार्डन को बनाने की कोशिश की है। आपको पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। देखिए इस तरह से मैंने इसको डेकोरेट कर दिया है। जो छोटे छोटे प्लांट मेरे पास हैं जो रखे हुए, जो मेरे गमलों में लगे हुए हैं, उसी से मैं इसको डेकोरेट कर रही हूँ। देखिए इस तरह से बहुत सारे प्लांट हैं मेरे पास। आप भी अपने घर में काफ़ी प्लांट लगा सकते हैं। हमारे, हमारा हर दिन एक हरा भरा दिन होना चाहिए। उसको लिए हमें सोचना नहीं है कि हम आज पेड़ लगाएंगे या कल लगाएंगे। जितना अधिक हम अपने घर में पेड़ पौधे लगाएंगे हमारा जो वातावरण है वो शुद्ध रहेगा। तो इस तरह से मैंने इस मिनिएचर गार्डन को ऐसा रूप दिया है। आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा। आप भी अपने घर में एक घर का कोना छोटा सा बना सकते हैं इस तरह से। देखिए बहुत सुंदर लग रहा है। इस अगर आपको पसंद आएगा तो आप भी इस तरह से बना सकते हैं। मैंने थोड़ा सा आइडिया दिया है। आप एक घर का अपना कोना भी सुरक्षित कर लीजिए इस तरह से कि हमें अपने घर के एक कॉर्नर को अच्छा बनाना है। इस तरह से देखिए छोटे छोटे प्लांट जो हैं बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। एक नई वीडियो के साथ फिर मिलती हूँ, तब तक बाय बाय, thank you.